नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं एक और नई वीडियो में दोस्तों आज किस वीडियो में आप से बात करने जा रहा हूँ इंग्लेंड और इंडिया के बीच में होने वाली ODI सिरीज के तीसरे मैच की प्रेडिक्सन के बारे में जो बार तीस है मैंनुसार दोपेर में साड़े तीन बजे से स्टार्ट होगा दोस्तों यह मैच 17 जुलाई 2022 को मैंचेस्टर स्टेडियम में खेला जाएगा इस वीडियो में हम इस्टेडियम पिच रिपोर्ट वैदर हैड़ टो एड़ और खिलाडियो के पर दसन से इन दोनों टीमों का कम प्रेजन करेंगे साथी में दोस्तों मैं मेरी पर्सनाल प्रेडिक्सन भी आपको बताऊंगा और एक फैन टैंट से टीम भी आपको दूँगा दोस्तों बात कर लेते हम इन दोनों टीमों के बारे में तो दोस्तों पहले बात करते हैं इंगलेंड के बारे में दोस्ते अपना लास्ट में जीच करा रहे हैं सो रन से और इनकी पोसिबल प्लेंग लेंग लेंग टीम जैसन रोई, जोनी ब्रेस्टीटो, जोई रूट, जोस बटल, लिवेंग गेस्टोन, इनके बैट्समेन मोई नली, बैन स्टोक, इनके उल्ड राउंडर पलेर किरिंग ओर रिटन, डेविड विली बाइडन, कोर्स, रीस टोपले, इनके बोलर है, जो दोस्तो, काफी मजबूत इस्थिति में हैं दोस्तो, अगर बात करेंगे लास्ट मैच परफॉर्मेंस के बारे में, दोस्तो, जोई ब्रेश टिटो ने अड़ती सरन के फारी खेली थी साथ में, दोस्तो, मोई नली ने भी बड़े परफॉर्मेंस किया तो, दोस्तो, सहताली सरन बनाए थे और दोस्तो रीस टोपली ने बड़े बोलिंग किती दोस्तो बहुत ही अच्छा प्रफोर्मेंस किया था दोस्तो छह विकेट निकाले थे बात करते हैं कि अपोने टिम इंडिया के बारे में दोस्ते अपना लास्ट मैच हार करा रहे हैं और दोस्तो इनकी पोसिबल पले इंगले उम टीम रोई सरमा सिकरदाउन विराट कोली सुरे कुमार यादोर इसी पंत इनके बैट्समेन हार्टिक पांडया रवेंदर जडेजा इनके ओल्राउंडर पलेर जस्परित बुम्राई यजवेंदर चैल मौमद समी परसिद किर्ष यजवेंदर चैल ने बड़िया परफॉर मैच किया तो दोस्तो चार विकेट निकाले थे उस तो अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में टोटल अवराल 105 मैच खेले गए जिन मेंसे दोस्तो टीम इंडिया ने 56 मैचों में जीते हैं और दोस्तो इन दोनों टीमों के बीच में 5 मैच टाइवी हुए हैं दोस्तो टीम इंडिया ने 56 मैच से 17 मैच तो इंगलेंड की गरेलू जमीन पर जीते हैं जबकि दोस्तो इंगलेंड ने 40 मैच से 23 मैच अपने गरेलू मैदान पर जीते हैं दोस्तो टीम इंडिया अपने खेले गए लस्ट 5 मैचों में से 4 मैच मेंसे इंग्लेंड ने चार में चौ में जीत दर्ज कि यार इन दोनों टीमों के भीचिंट में थे तो चैनलक को सब्खहरने सब्सक्राइब करना साथ ही में दोस्तों । तेलीग्राम चैनल को जरूर जोइन कर लें लिंक मैंने आपको description में दिया है वहाँ पर मापको ठोस होने के बाद में fan 10 से team देता हूँ साथी में दोस्तों वहाँ पर मापको ठोस prediction देता हूँ और दोस्तों कभी हमारी match prediction सेंच करनी पड़ती है तो टेलिग्राम चैनल पर ही बताता हूँ दोस्तों कप्तान पर निरबर है कि दोस्तों वह पहले betting भी चुन सकता है और दोस्तों देखो यार यहां पर तेजगेंद बाउट जो को बहुत अचा profit देखने को मिलता है दोस्तों आपर अभी तक total overall ODI में 2 match कहले गए जिन में से दोस्तों पहले betting करने वाले टीम ने 26 मैचों में जीत धर्च किया जबकि बाद में betting करने वाले टीम ने आपर 28 मैच जीते हूँ और दोस्तों आपर एक मैच टाइवी रहा है दोस्तों का average score 200 गुंटती सरन का है दोस्तों आपर 13 बार score रहा है जबकि दोस्तों 300 पलस भी यहां पर 7 बार score गया है और दोस्तों आपर एदिकांस फास्ट बोलरों को बहुत अच्छा profit देखने को मिलता है दोस्तों आपर अभी तक टीम इंडिया ने 11 मैच खेले हैं जिनमें से दोस्तों 5 मैचों में इनको जीत मिली है और दोस्तों 6 मैचों में इनको हार जालने पड़ी है जबकि दोस्तोँ इंगिलेंड ने अभी तक इस स्टेडिएं में werden 21 मैच रहा है जिनमे से 27 मैच यणों ने जीते है और 14 मैच यून ने यहाँ पर हा रहे हैं और दोस्तो एक मैच इनका भी टाइ हो गया था दोस्तो इस stadium की boundary line थे 105 multiply 65 तो दोस्तो देखो यार बल्ले बाजो को बहुत अच्छा profit देखने को मिलेगा और दोस्तो बरसाथ की कुछ भी संभावना नहीं है आपकी fantasy team में दोस्तो आप first baller जादा रखना बाकि दोस्तो मेरी सह fantasy team लेना चाते हो तो टेलिग्राम चैनल को join कर लिंक मैंने आपको description में दिया है वहां पर मापको ठोस होने के बाद में पर्तेक match की fantasy team देता हूं और दोस्तो कभे मारी match prediction से एंच करनी पड़ती हो तो हम टेलिग्राम चैनल पर ही बताते हैं साथ ही में दोस्तो वहीं पर मापको ठोस prediction देता हूं तो दोस्तो अभी तक परफॉर्मेंस काफी अचा और दोनोई टीम में काफी मजबूती स्थिति में नजर आ रहे हैं और दोस्तो देखो यार पहले match में तो टीम इडिया बहुत अच्छी तरीके से जीती ती यानि कि सोरन से तो दोस्तो दोनोई टीमों का जबरदस्त मुकाबला होगा यह और द इस match को 50-50% जिश सकते हैं लेकिन यार अगर बात की जाए मेरी personal prediction के बारे में तो दोस्तो मेरी personal prediction के अनुसार इस match को टीम इंडिया जिश सकती हैं दोस्तो आप आपकी personal prediction मुझे comment box में बताना हो और दोस्तो आपको पता ही यार किरके टेक अने चित्ता का खहला है यार पर क तो चैनल को सब्सक्राइब करना फिर हम आपसे मिलेंगे टेलिग्राम चैनल पर तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद जैवार्थ वंदेमाथ